नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बढ़िया सी नींबू की चटनी और इसके साथ बढ़िया सी कॉम्बिनेशन वाली इतनी टेस्टी सी भाखरी ना, ये दोनों का कॉम्बिनेशन इतना बढ़िया लगता है। आपने कई तरह की चटनी खाई होगी, पर ये जो नींबू की चटनी है ना, इसका स्वाद जो है ना, वैसी आपकी कोई भी चटनी नहीं खाई होगी। ये चटनी हेल्दी भी है और ये जो छोटी-छोटी भाखरी है ना, इसके साथ तो इसका स्वाद क्या ही बताऊँ, इतना बढ़िया आता है ना, आपको खाकर इतना मज़ा आ जाएगा ना। हेल्दी तो है ही, पर साथ ही साथ ये टेस्टी भी है। तो चलिए ये भाखरी भी बनाएँगे और नींबू की चटनी भी बनाएँगे। तो सबसे पहले हम बना लेंगे नींबू की चटनी। तो नींबू की चटनी बनाने के लिए यहाँ पर देखिए मैंने तीन नींबू ले लिए हैं और चाहे तो आप इसका छिलका निकाल सकते हैं, मैंने नहीं निकाला, इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। पानी की मदद से बीज से कट कर कर इसके जो अंदर के बीज है वो आपको निकाल लेने हैं और इसे देखिए फिर से एक कट लगा लेना है। इसके एक नींबू के आपके देख सकते हैं चार टुकड़े करने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीनों नींबू को मैंने इस तरह से बीज निकाल कर काट लिया है। अब इसकी चटनी बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस को ऑन करेंगे और एक कढ़ाई रख देंगे। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच जितना सरसों का तेल। ये बहुत ही हेल्दी होता है तो सरसों का तेल ही डालिएगा। जैसे ही गर्म हो जाए तो नींबू के टुकड़े डाल देने हैं और इसे एक से दो मिनट तक अच्छे से सरसों के तेल के अंदर हमें भूनना है। ये चटनी हेल्दी तो है ही, आप इसे पंद्रह से बीस दिन से ज़्यादा रख कर खा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक से दो मिनट तक नींबू को भूनने के बाद एक कटा हुआ प्याज डाल दे और इसे भी अच्छे से आपको भूनना है। एक मिनट तक इसे भी भून लीजिए। उसके बाद थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ डाल दे, तकरीबन छः से सात, और एक कटा हुआ टमाटर, और इसे भी भून सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो चटनी है ना, इसे भी आपको भून लेना है टमाटर और लहसुन डालने के बाद। एक से दो मिनट तक अच्छे से भून लीजिए। जितना आप अच्छे से भूनेंगे उतनी ये टेस्टी चटनी बनेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक से दो मिनट भूनने के बाद दो सूखी लाल मिर्च डाल देनी है। देख सकते हैं थोड़े से ज़्यादा कड़ी पत्ते और तीन से चार कटी हुई हरी मिर्ची डाल देनी है और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसे और भूनना है। और ये चटनी पकौड़ों के साथ, पराठे, रोटी, राइस सभी के साथ बहुत ही बढ़िया लगती है। खट्टी चटनी होती है ये। बस एक चौथाई चम्मच जीरा डाल दे। यहाँ पर ना मैंने सात से आठ साबुत काली मिर्ची डाल दी। मैंने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल नहीं किया क्योंकि मैंने हरी मिर्ची भी डाली है, सूखी मिर्ची भी डाली है और काली मिर्ची भी डाली है, इसलिए मैंने लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल नहीं किया। एक से दो मिनट तक इन सभी को अच्छे से भूनने के बाद स्वाद अनुसार नमक डाल देना है और इसे फिर से अच्छे से देखिए इस तरह से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और देखिए कुछ इस तरह से ये हो गया है। तो बस अच्छे से जितना हो सके इसे भून लीजिए। जैसे इस तरह से हो जाए ना तो आपको इसे मिक्सर जार के अंदर डाल देना है। देखिए नींबू जो है वो भी सॉफ्ट हो गया है।
अच्छे से पक गया है। जितना हो सके इसे आपको अच्छे से भूनना है। उसके बाद देखिए मिक्सर जार के अंदर आपको इसे डाल देना है। ये चटनी सच बता रही बहुत ही टेस्टी लगेगी। आपको लग रहा होगा कि कैसी लगेगी, पर ये बहुत टेस्टी लगती है। और आप अभी ये जैसे ये बन जाती है ना तो थोड़ी सी खट्टी लगती है, पर जैसे जैसे टाइम जाता जाता है ना तो ये इसकी जो खटास है वो अंदर तक चली जाती है तो इतनी ये खट्टी नहीं लगती है। फिर इसके अंदर आपको डाल देना है एक चौथाई चम्मच चीनी, इसे बैलेंस हो जाएगा फ्लेवर्स का और इसे ढककर आपको अच्छे से पीस लेना है। और लीजिए ये बढ़िया सी नींबू की चटनी बनकर तैयार है, जो इतनी टेस्टी लगती है ना खाने में। चलिए अब बना लेते हैं इसके साथ खाने वाली मिनी भाखरी, जो इसका स्वाद और भी बढ़ा लेगी। उसके लिए आपको ले लेना है गेहूँ का आटा। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो कप गेहूँ का आटा और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधा कप जितनी सूजी, बारीक वाली हो मोटी वाली हो जो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच जितना जीरा डालेंगे और एक चम्मच घी डाल देंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसे देखिए घी के अंदर इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है। और मिलाने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर। तो यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दिया है। अगर आपको ये भाखरी सिंपल रखनी है, कलर नहीं देना है तो आप बस हल्दी पाउडर ना डालें, पर मैंने थोड़ा सा डाला है। अच्छे से जितना हो सके मसल लीजिए आटे और सूजी को इन सभी के अंदर। उसके बाद थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालें और आटा गूंदना है। तो जो भाखरी के लिए आटा होता है ना, रोटियों के लिए जैसे हम नरम आटा गूंदते हैं वैसे नहीं गूंदना होता है। ये सख्त आटा होता है, यानी कि कड़क आटा, इसलिए एक साथ पानी बिल्कुल भी ना डालें, नहीं तो क्या हो सकता है आटा जो है वो नरम हो सकता है और फिर भाखरी आपकी अच्छे से नहीं बनेगी, क्योंकि भाखरी जो होती है ना उस पर तेल या घी नहीं लगाया जाता है, उसे सेका जाता है तवे पर ही। इसलिए बिल्कुल थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालें और आटा गूंद लें और आटा जितना हो सके उतना सख्त लगाएंगे, उतनी भाखरी जो है ना आपकी इतनी टेस्टी बनेगी, इतनी बढ़िया बनेगी ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये येलो भाखरी इतनी बढ़िया लगती है ना दिखने में, तो आप ज़रूर ऐड कीजिएगा हल्दी पाउडर। अगर आपको नहीं करना है तो आप नहीं भी कर सकते हैं। बस आटे को अच्छे से आपको गूंदना है। भाखरी बनाते समय सिर्फ दो चीज़ों का ध्यान रखा जाता है, दो से तीन। घी अच्छा डालें, उसके बाद आटा सख्त गूंदें और तीसरा इसे सेके अच्छे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आटे को सख्त गूंद लिया है। अब इसे ढककर हम 10 से 15 मिनट तक रख देंगे। जैसे ही 10 से 15 मिनट हो जाए ना तो ढक्कन को इस तरह से हटा लेना है और इसे एक बार फिर से अच्छे से मसल लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैं मसलती जा रही हूँ। अब थोड़ा सा आटा लेंगे और इसे अच्छे से मसल लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने काफ़ी बड़ी लोई ली है क्योंकि आज हम मिनी भाखरी बनाने जा रहे हैं। तो देख सकते हैं इस तरह से मैंने बड़ी लोई को अच्छे से मसल लिया है और इसके लिए ना मैंने तवा गरम करने पहले से ही रख दिया। अच्छा गरम तवा चाहिए। और ये जो बड़ी सी लोई है अब इसे हमें बेलना है। और आप देख सकते हैं आटा कितना सख्त है, कितना बढ़िया है, तो कहीं से भी चिपक नहीं रहा है। तो यहाँ पर ना आपको इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है, इस तरह से मोटा ही रखना है। उसके बाद देखिए कोई भी कटर ले लीजिए या ग्लास लीजिए या कटोरी ले लीजिए, इसे देखिए इस तरह से गोल गोल काट ले तो इतनी बढ़िया मिनी भाखरी आपकी निकल के आ जाएगी। अब भाखरी जो होती है ना वो फूलती नहीं है, उसे फुलाया नहीं जाता है। तो बस इस तरह से ना आपको क्या करना है, इस पर कांटे वाले चम्मच यानी कि फोक चम्मच से इस तरह से प्रिक कर लेना है ताकि ये फूले ना। बस इसी तरह से मैंने ये सारी भाखरी बना ली। आप चाहे तो बड़ी भी बना सकते हैं, पर ये छोटी मिनी भाखरी इतनी बढ़िया लगती है।
तवे पर डाल देना है और ये नीचे से सिक जाए तो इस तरह से पलट लीजिए। और ये मिनी भाकरी ना एक ही तवे पे काफ़ी ज़्यादा बन जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों तरफ से हल्की हल्की सिक गई है। अब यहाँ पर ये देखिए इस तरह से ये जो होता है ना जिससे हम मैश करते हैं सब्जियाँ, तो बस इस तरह से ये ले लेना है या फिर आप कपड़े की मदद से भी इसे सेक सकते हैं। बस दोनों तरफ से अच्छे से सेक लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सिकना शुरू हो गई और जितना आटा आप सख्त गूंदेंगे ना उतनी बढ़िया आपकी ये बिस्किट भाखरी बनेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं अच्छे से गोल गोल घुमाती जा रही हूँ और इसे अच्छे से सेकती जा रही हूँ। दोनों तरफ से देखिए कितने बढ़िया तरीके से ये सिक रही है। और ये कांटे वाले चम्मच यानी कि फोक चम्मच से आप प्रीक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि भाखरी को हमें फुलाना नहीं है तो कहीं से भी ये कच्ची नहीं रहनी चाहिए। और भाखरी है ना थोड़ी सी मोटी होती है तो ज़्यादा पतला इसे ना बेलिए, बस इस तरह से अच्छे से पलट लीजिए। दोनों तरफ से आपको इसे अच्छे से सेक लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बढ़िया से मार्क्स आ गए और ये अच्छे से सिक गई है, कहीं से भी कच्ची नहीं है। तो बस इस तरह से इसे निकाल लीजिए और ये बढ़िया सी बिस्किट भाखरी बनकर तैयार। और ये नींबू के चटनी के साथ इतनी बढ़िया लगती है ना, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा रेसिपी को और मुझे कमेंट्स पे बताइएगा कि आपको कैसी लगी। बहुत ही हेल्दी है, चटनी को तो आप काफ़ी दिनों तक रख सकते हैं और भाखरी तो ये चटनी के साथ तो बढ़िया लगती है या फिर कोई भी सब्ज़ी के साथ ले, दोनों का कॉम्बिनेशन काफ़ी बढ़िया है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स बताइएगा आपको कैसी लगी रेसिपी। अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग.